शेयर बाजार नियामक सेबी ने LIC के एक डीलर को फ्रंट रनिंग के आरोप में पकड़ा है। दरअसल LIC के कर्मचारी थे जो फ्रंट रनिंग करते थे। आरोपी का नाम योगेश गर्ग है। योगेश अब शेयर बाजार में कोई लेन देन नहीं कर पाएंगे क्योंकि उन पर बैन लगा दिया गया। उनके साथ उनके चार रिश्तेदारों को भी शेयर बाजार से प्रतिबंधित कर दिया गया है। सर, कैसे हो रही थी ये फ्रंट रनिंग?
LIC के अंदर अपने तरीके का पहला बड़ा मामला है और LIC के कर्मचारी का इसमें शामिल होना और ज़्यादा चिंताजनक है। ये फ्रंट रनिंग जिसे आमतौर पर इनसाइडर ट्रेडिंग के तौर पर होती थी उस तरीके से ही थी, पर LIC के मामले में काफ़ी बड़ी थी। योगेश और उसके साथ कई एंटिटीज़ हैं, पाँच छः और एंटिटीज़ हैं जो इनके परिवार के साथ जुड़े हुए लोगों की कंपनियाँ या निवेश फर्म्स थी। योगेश के पास या जो जिन आ, आ, सेबी ने अपनी जांच में पाया कि इनके पास कई सारी ऐसी जानकारियां होती थी जो LIC के बाजार के मूवमेंट से जुड़ी होती थी, LIC के स्टॉक से नहीं। LIC बाजार में क्या खरीदने वाली है, LIC बाजार में क्या बेचने वाली है, क्योंकि LIC भारतीय शेयर बाजार की सबसे बड़ी निवेशक है और उसकी खरीद फरोख्त के फैसले लगातार होते रहते हैं। उन सूचनाओं का इस्तेमाल करके LIC का ये कर्मचारी बाजार में ट्रेड करता था और उसके फ़ायदे उठाता था, या तो बिकवाली से या खरीद से। सेबी ने अपनी जांच में पाया कि करीब करीब दो दशमलव चौवालीस करोड़ रुपए के आसपास की अवैध कमाई इन सूचनाओं के जरिए LIC के इस कर्मचारी ने और इसके साथ जुड़े हुए छः सात अलग अलग लोगों ने बाजार में की है। और ये LIC की सूचनाओं के बाजार में लीक होने का अपनी तरीके का पहला मामला है जिसमें कई कर्मचारी ने बाजार में मैनिपुलेशन किया है LIC की सूचनाओं के आधार पर।